तो डियर स्टूडेंट, आप लोग जैसा टॉपिक का नाम लिखा हुआ है, न्याय निगमन सिलोजिज्म, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके Ssc का भी है, बैंकिंग का भी है, सिविल सर्विसेज में भी आता है, चाहे एसआई और सिपाही जैसे एग्जाम में भी ये आता है। सबसे बड़ी चीज़ ये है ना कि जब न्याय निगमन कोई पढ़ता है तो उसके दिमाग में ये रहता है कि बहुत टफ है, और टफ के चक्कर में वो इनको जो इतना कठिन बना लेते हैं कि वो आते हुए और आसान क्वेश्चन को उसको गलत कर देते हैं लोग। न्याय निगमन पहले तो दिमाग में डाल लो कि बहुत ही आसान टॉपिक है और स्कोरिंग टॉपिक है। स्कोरिंग ऐसा है कि जितने भी क्वेश्चन आएँगे ऑलमोस्ट सभी लगने चाहिए। इसमें टफ कितना कोई बनाएगा। इसको लगाने के भी तरीके अलग-अलग होते हैं। कोई सर्कल रूल से लगाता है तो कोई 150 रूल से लगाता है, कोई एआई रूल से लगाता है। लेकिन किसी भी रूल से पढ़िए, अब दिमाग में डाल लीजिए कि ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा आसान है और इतना आसान है कि आप कभी-कभी तो ये है कि क्वेश्चन देख के ही डायरेक्ट आंसर्स निकाल सकते हैं। और पता नहीं क्यों फालतू में लोग इस टॉपिक से इतना घबराते क्यों हैं। खैर, हम लोग शुरू करते हैं न्याय निगमन। और कई रूल्स हैं, तो आज मैं इसको सर्कल रूल से या डायग्राम बेस्ड रूल से इसको पढ़ाएँगे। बाद में हम 150 रूल्स भी और भी जो रूल्स कभी वीडियोस डाल देंगे, उसको देखिएगा। तो आज सर्कल रूल से हम लोग चलते हैं न्याय निगमन से। अब न्याय निगमन में शुरुआत जब हम करेंगे तो एक क्वेश्चन के ही माध्यम से करेंगे, उसको समझते हैं कि आखिर कैसे क्या है। चलिए क्वेश्चन शुरू करते हैं। यहाँ मैंने टाइप 1 का ही लिखा है अभी शुरुआत में। इसको ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन को इकट्ठा कभी नहीं, आप पार्ट वाइज इसको लगाइए। पार्ट वाइज लगाने से ये होगा कि धीरे धीरे आप इसको जब समझेंगे तो ये बहुत ही आसान बन जाएँगे। और इतने आसान है कि आप खुद देखोगे कि आप मतलब फालतू का लोग डर रहे थे इसको। सभी ए सी हैं, सभी सी बी हैं, नंबर 3 सभी बी ए हैं, और नंबर 4 सभी सी ए हैं। अब यहाँ ध्यान दो, मैंने शुरुआत किया है टाइप वन से, ये ऑल के क्वेश्चन है मतलब जो सबसे बेसिक स्तर के क्वेश्चन होते हैं, जहाँ से आपको समझ में आएगा और स्टेप टू स्टेप जब आगे बढ़ेंगे तो ये प्रॉब्लम धीरे धीरे अपने आप बहुत आसानी से निकल भी जाएगी। तो शुरुआत करते हैं इनका डायग्राम बेस पर। सबसे इंपॉर्टेंट होता है यहाँ पे डायग्राम। जब डायग्राम आप बनाओगे तो अगर डायग्राम आपका सही है तो जान लो कि 95 परसेंट आपका क्वेश्चन सही हो गया, सिर्फ़ पाँच परसेंट आंसर देने लगते हैं, इसलिए ज्यादा फोकस क्या करना है डायग्राम बनाने के लिए। और डायग्राम बनाने के लिए देखो सबसे जो आसान तरीका है उसको क्या रखते हैं, क्वेश्चन को पढ़िए, क्या लिखा है, सभी ए क्या है, बी है। अब सभी ए बी हैं तो ध्यान रखो डायग्राम में बहुत ज्यादा आप डीप मत जाओ, फिलोसफी में मत पहुँच जाओ, क्योंकि ये फिलोसफी से भी कुछ संबंधित टॉपिक होता है। एकदम इजी वे लेके चलोगे तो बहुत ही ज्यादा आसानी से इसको कर सकते हो। क्या लिखा है, सभी ए क्या है, बी है। अब सभी किसके साथ लगा है, ए के साथ लगा है, तो जिसके साथ सभी लगा होगा उसका सर्कल दूसरे के सर्कल के पूरी तरह अंदर होना चाहिए। ये लो, सभी ए क्या हो गया, बी हो गया। अब यहाँ देख रहे होगे टोटल ए का सर्कल कहाँ चला गया, बी के अंदर में। तो अब यहाँ डायग्राम सबको क्लियर ही हो गया, जितने भी ए हैं वो क्या है, बी है। क्लियर हो गया। हमसे बोला भी गया था सभी ए क्या है, बी है, हमने उसका डायग्राम बना दिया जो कि बहुत ही आसान डायग्राम है। फिर सेकंड लाइन देखो क्या है, सभी बी क्या है, सी है, यानी बी जितने भी बी हैं अब वो क्या होने चाहिए, सी में जाने चाहिए। तो सभी बी क्या हो गया, सी हो गया। हमारा डायग्राम तैयार हो गया बहुत ही आसानी से। बहुत ज्यादा दस तरह के दिमाग में रूल्स वूल्स मत लेके आइए, एकदम जो सिंपल टॉपिक होता है और सिंपल तरीके से लगता है भी है, इसीलिए इसको आसान को आसान ही रहने दो, बहुत ज्यादा सोच के इसको गलत मत करो। ज्यादा सोचोगे टॉपिक तुरंत गलत होना शुरू हो जाएगा। ठीक है, तो हमारा डायग्राम समझ में आ रहा है आपको, सभी ए क्या है, बी है, और सभी बी क्या है, सी। डायग्राम क्लियर हो गया। चलो अब इस पर देखते हैं क्या हो सकता है इसके इसका यानी कंक्लूजन को। तो लिखा है सभी ए क्या है, सी है। अब हमको सेम तरीके से जैसे हमने इसको डायग्राम बनाया था उसी तरह चेक भी करेंगे। सभी ए क्या है, सी। मैंने क्या यहाँ बोला था, जिसके साथ सभी होगा वह दूसरे वाले के पूरी तरह अंदर होना चाहिए। अब यहाँ देखो सभी ए सी हैं, क्या ए का सर्कल सी के सर्कल के अंदर है? है कि नहीं है? अगर है तो ये क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। सभी ए क्या है, सी दिख रहा है हमको, क्लियर हो गया, कोई डाउट इसमें दिख रहा है सामने? जो दिख रहा है बस उसको उसको ही मानो, कोई एक्स्ट्रा चीजें लाने की जरूरत नहीं है। दूसरी चीज क्या है, सभी सी क्या है, बी है। अब सभी सी सेम उसी तरह सभी लगा है किसके साथ, सी के साथ। तो क्या सी का सर्कल बी के अंदर है? आप देखोगे सी का सर्कल बी के अंदर नहीं है, और जब नहीं है तो इसको क्या मानेंगे कि सभी सी बी नहीं है। तीसरा, सभी बी ए है।
वही कंडीशन, क्या बी का सर्कल ए के अंदर है? चेक करो, बी का सर्कल ए के अंदर नहीं है, तो ये भी क्या हो गया? गलत हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन निष्कर्ष चलते हैं। सभी सी क्या है? ए है। क्या सी का सर्कल ए के अंदर है? देखो सी ए के अंदर है, नहीं है, तो ये भी क्या हो गया? गलत। एकदम आसान से डायग्राम बनाओ और उसी डायग्राम को चेक करो। जो तरीका हमने डायग्राम बनाने पर लगाया उसी तरीके को अप्लाई किया क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। बहुत ही आसानी से ये लग गया। समझ में आ गया? चलिए बहुत अच्छे। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे इसी चलते हैं और हम अभी इसी टाइप वन में ही हम लोग रहेंगे, दो तीन क्वेश्चन लगाएँगे फिर आगे चलेंगे। और इसको इतना मजेदार टॉपिक है ये कि आप इसको मजा लेते हुए पढ़ा सकते हैं। मजा लेने से एकदम हँसते हुए पढ़ाएँगे और बहुत मजा आएगा इसमें पढ़ने में हम लोग को। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नोट करिएगा, सभी कार सड़क है। दूसरा है सभी सड़क मकान है। निष्कर्ष, सभी मकान क्या है? कार है। सेकंड, अभी हम लोग एकदम सिंपल ऐसे टाइप वन के चले, ऑल का ही मतलब सभी के ही क्वेश्चन पे सिर्फ चल रहे हैं। सभी सड़क कार है। नंबर थ्री, सभी मकान सड़क है। और नंबर चार, सभी कार मकान है। मैं फटाफट इसको देख के आप सॉल्व करने की कोशिश करो, ठीक है। I think लिख लिया होगा आप लोगों ने। और इस पर डायग्राम, अब इसका देखो डायग्राम सेम वही तरीका डायग्राम का है। क्या है लिखा है? सभी कार, यानी कार कहां जाएगा? सड़क के अंदर।
और उसी तरह सड़क कहाँ गया? मकान के अंदर। क्लियर हुआ? कोई डाउट? अब चलते हैं निष्कर्ष पे, सेम प्रोसेस है। सभी मकान क्या है? कार है। क्या मकान का पूरा सर्कल कार के अंदर है? आप देखो डायग्राम में, मकान क्या कार के अंदर दिख रहा है? नहीं दिख रहा है ना? तो ये क्या हो गया? गलत। दूसरा है, सभी सड़क कार है। क्या सड़क कार के अंदर दिखा आपको? नहीं, सिंपल से, एकदम से, बहुत ही देखो कितना आसान है। सभी सड़क क्या हो गया? कार। फिर आपको लिखा है, क्या सभी मकान सड़क है? अब मकान का सर्कल क्या होना चाहिए? सड़क के अंदर है? नहीं है, यह भी क्या हो गया? रॉन्ग। फिर चौथा है आपका, सभी कार मकान है। क्या कार का सर्कल मकान के अंदर है? दिखेगा आपको, कार पूरी तरह क्या है? मकान के अंदर है। और जब अंदर है तो क्या हो गया? सही हो गया। एकदम से कोई प्रॉब्लम मेरे ख्याल से अब यहाँ होनी नहीं चाहिए। एक लास्ट क्वेश्चन और करते हैं, फिर थोड़ा सा चेंज करते हैं इसमें। सभी लड़के आदमी हैं और सभी आदमी शैतान है। एकदम मस्त टॉपिक है, कुछ भी लिख सकते हो और यहाँ उस दौरान सही मान के चलिए एकदम से। मजा भी इसीलिए आता है यहाँ पे, जिसको जो कुछ नहीं बोल पाते हैं, नहीं बना पाते हो, मतलब कि एकदम ऐसा मत बोल दो कि सामने वाला बुरा ही मान जाए, लेकिन हाँ थोड़ा सा एंजॉय करने के लिखा जा सकता है इसको। सभी शैतान लड़के हैं और दूसरा आप क्या हो गया, सभी आदमी लड़के हैं एंड थर्ड हो गया आपका, सभी लड़के शैतान हैं। बस तीन ही ले लो, कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है समझने के लिए। आई थिंक दिख रहा होगा सबको। चलिए डायग्राम फटाफट इसको बनाइए। ठीक, चलो मैं डायग्राम बना रहा हूं, उसको चेक करिएगा। डायग्राम में आपका सभी लड़के आदमी हैं, थोड़ा सा तो बना रहा हूं, देख लीजिएगा।
और सभी आदमी क्या है? शैतान है। डायग्राम हमारा तैयार हो गया। चलिए चेक करते हैं। सभी शैतान लड़के, क्या शैतान वाला जो सर्कल है लड़के के अंदर है? दिखा आपको? नहीं दिखा ना, तो ये क्या हो गया? रॉन्ग। सभी आदमी क्या है? लड़के हैं। क्या आदमी का सर्कल लड़के के अंदर है? नहीं है, खत्म। और सभी लड़के शैतान है, क्या लड़कों का सर्कल शैतान के अंदर है? हाँ है, और है तो सही है। वैसे भी लड़के तो शैतान होते ही हैं, और यहाँ तो खैर दिखा भी है। और जो लड़का शैतान ना हो, लड़का ही नहीं है मान लो। हम तो ये मान लें कि बच्चे शैतान ही ना हो तो फिर उससे बच्चा एकदम क्या है, बच्चों को बदमाशियां खूब करनी चाहिए, लेकिन एक लिमिट, ऐसी बदमाशी ना कि जिससे किसी की जान उन न चली जाए, लेकिन थोड़ा प्रैंक किया जा सकता है, कोई बुराई नहीं है। ठीक है, तो टाइप वन में आपका ऑल का क्वेश्चन था और मेरे ख्याल से ये आपको बड़े आराम से समझ में आ गया। अब थोड़ा थोड़ा इसमें चेंज करेंगे हम लोग। अभी अब अगला जो हम लोग का कथन रहेगा उसमें हम ऑल में सम ले आएंगे, मतलब कि सभी में हम थोड़ा सा कुछ लाएंगे। ठीक है, फिर एक एक स्टेप आगे बढ़ेंगे, बहुत तेजी से बढ़ने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि एक बार ये टॉपिक जब दिमाग में बैठ जाएगा ना तो इतना आसान फिर लगेगा आपको कि 10-10 सेकंड से भी कम टाइम में क्वेश्चन बड़े आराम से आप लगा लो। चलिए नेक्स्ट आपका है सेम इसी ऑल में हम लोग सम लाएंगे, यानी सभी के कथन सभी का रहेगा और निष्कर्ष में कुछ का भी हम लोग इंक्लूड करेंगे। सभी जोकर शेर हैं और सभी शेर लड़के हैं। लड़कों वाले खुश हो जाओ, शेर बन गए तुम लोग। सभी जोकर लड़के हैं। अभी दूसरा है कुछ लड़के शेर हैं और तीसरा है कुछ शेर जोकर हैं। अभी मैंने देखो क्वेश्चन तो लिख दिया, लेकिन सम के बारे में यानी कुछ के बारे में कुछ बताया भी आपको नहीं है। क्वेश्चंस तो ठीक है, कोई इशू नहीं है।
नोट कर लो। और कुछ के बारे में पहले थोड़ा सा समझ लो। दस तरह की बकवास करने की यहाँ ज़रूरत नहीं है। कुछ का एक लाइन का आपका तरीका है, कुछ का मतलब होता है जुड़ाव। यानी जो आपस में जुड़े हों, किसी न किसी माध्यम से जुड़े हैं, उनमें कुछ का रिलेशन हो जाएगा। कुछ कहाँ से शुरू होगा? कुछ एक से शुरू होता है और निन्यानवे तक क्या होता है? कुछ होता है। कम से कम कुछ का मतलब भी कुछ होता है और अधिक से अधिक का भी मतलब क्या होता है? कुछ होता है। जो पूरा नहीं है वो कुछ है। यानी कुल मिला के एक तरह से जुड़ा होना चाहिए। अब जुड़ाव का सर्कल क्या होगा? दिमाग में ये डालो, सिर्फ़ सर्कल दिमाग में डालो कि जुड़ाव का सर्कल क्या क्या बन सकता है। तो जुड़ाव का सर्कल जो होगा आपका, देखो कैसे जुड़ाव का सर्कल क्या क्या होता है। अब यहाँ देखो, मान लो ये ए है और ये बी है। यहाँ ए और बी, ए बी के अंदर है कि नहीं है? अच्छा छोड़ो, ये बताओ, ये जो मान लो ये कमरा है जहाँ मैं खड़ा हूँ, उसके अंदर मैं खड़ा हूँ, तो मैं कमरे के अंदर हूँ कि नहीं हूँ? तो कमरा मुझसे जुड़ा है और मैं कमरे से भी जुड़ा हूँ, यानी हम दोनों के बीच क्या है, एक जुड़ाव हो गया कि नहीं हो गया? और जब जुड़ाव हो गया तो वहाँ कुछ का रिलेशन ऑटोमेटिक डेवलप हो जाएगा। अब यहाँ क्या है, बोला जाए कि कुछ बी ए है तो बी ए से जुड़ा है कि नहीं जुड़ा है? एकदम सही जुड़ा है। तो यहाँ कुछ बी, कुछ का रिलेशन बी की ओर से क्या होगा? सही है। और ए जो सभी ए हैं, मैं हूँ, इस कमरे से जुड़ा है, अब मेरी पूरी बॉडी का ये हिस्सा भी तो मेरा ही है, तो ये भी तो इस कमरे से जुड़ा है। या मान लो ये क्लास है और इसमें ये नौ स्टूडेंट्स बैठे हैं, तो सभी नौ क्या है, क्लास में है कि नहीं है? हैं? तो क्या ये दोनों क्लास में नहीं है? और ये दोनों इसका कौन सा हिस्सा है? कुछ का हिस्सा है, ये पूरा नहीं है, क्या है? कुछ है। तो जहाँ सभी का रिलेशन होता है वहाँ अपने आप कुछ का रिलेशन डेवलप हो जाता है। इसलिए यहाँ पे देखो क्या है, ये दो क्या है, इस नौ का थोड़ा सा हिस्सा है, कुछ हिस्सा है। तो जहाँ सभी यानी नौ के नौ भी इस क्लास में है, तो यहाँ ये दो भी इस क्लास में हैं, यानी जहाँ सभी लड़के क्लास में हैं वहाँ ये कुछ भी, यानी यहाँ कुछ ही है, दो भी क्या है क्लास में है, तो जहाँ सभी का होता है वहाँ कुछ का रिलेशन अपने आप डेवलप हो जाता है। तो कुल मिला के आपको दिमाग में डालना क्या है, दिमाग में डालना है कि सर्कल जुड़ा होना चाहिए, एक सर्कल। दूसरा जुड़ाव का देखो ये होता है सर्कल, ये दोनों आपस में क्या हुआ, थोड़ा सा जुड़ गए हैं कि नहीं जुड़ गए? जुड़े हैं। तो यहाँ कुछ बी क्या हो गए, ए, और कुछ ए भी क्या हो गए, बी। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? ये भी आपस में जुड़े हैं। तीसरा, जितना ए हो उतना ही क्या हो, बी हो। ए और बी क्या हो जाए, बराबर। और जब बराबर हो जाएँगे तो एक दूसरे से जुड़े हैं, ये भी तो जुड़े हैं।
कुल कहने का मतलब है यह है कि अगर जुड़े हैं, सर्किल आपस में किसी न किसी माध्यम से जुड़ा है तो वहाँ कुछ का रिलेशन, पॉजिटिव रिलेशन हमेशा क्या होगा? सही होगा ही होगा, अब चाहे जो कर लें। जिसमें से ये दोनों इंपॉर्टेंट है, ये तो रेयर चांस में कहीं कहीं ये सर्कल बनता है, मैक्सिमम दिया भी नहीं जाता, और दिया भी जाता खासकर बैंकिंग्स में ज़्यादा इस तरह के सर्कल्स आते हैं। तो ये देखो, कुल मिला के आपको क्या होना चाहिए? कुछ का मतलब दिमाग में ये डाल लेना, कुछ का मतलब क्या हो गया? जुड़ाव या जुड़ा होना चाहिए। दिमाग में इतना ही डालो, जुड़ा होना चाहिए। और भाड़ में जाए, क्या सोचना है, कुछ हटाओ सब। कुछ का मतलब क्या है? बस जुड़ा होना चाहिए। अगर जुड़ा है तो कुछ का रिलेशन हमेशा क्या होगा? सही होगा, इसमें कोई डाउट नहीं रखिएगा। क्लियर? अब क्वेश्चन पे आए, अब क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग, देखते हैं और सेम उसी पैटर्न पे देखेंगे। पहले इसका डायग्राम बनाते हैं। सभी जोकर शेर हैं, तो ये रहे जोकर, सभी जोकर क्या है? शेर हैं। और उसी तरह सभी शेर क्या हैं? लड़के हैं। अब कैसे देखना है इसको? डायग्राम बन गया, अब सॉल्व कैसे करना है देखो, सभी क्या लिख के आ रहा है? सभी जोकर। अभी मैंने बताया सभी का मतलब क्या, जिसके साथ सभी लगेगा वह दूसरे वाले सर्किल के पूरी तरह अंदर होना चाहिए। तो सभी जोकर है, वहाँ देखो क्या जोकर का सर्कल लड़के के सर्कल के अंदर है, है तो एकदम क्या हो जाएगा ये सही, कोई डाउट ही नहीं है। क्लियर? अब ये देखो, कुछ लड़के शेर हैं, लड़के और शेर के बीच कैसा रिलेशन चाहिए हमको? कुछ का। कुछ का मतलब मैंने क्या बताया? जुड़ा होना चाहिए। सर्कल देखो, क्या लड़के और शेर का सर्कल जुड़ा है? आप यही तो मैंने बताया था, इन दोनों में कोई आ रहा है, ये वाला सर्कल आपस जुड़ा नहीं जुड़ा है? और जुड़ा है तो कोई आँख बंद करके सही मारिए, कोई कुछ सोचने की आवश्यकता ही नहीं है। कुछ लड़के शेर, लड़के और शेर का सर्कल हाँ एकदम से जुड़ा है, जुड़ा है मतलब कुछ का रिलेशन क्या होगा? एकदम से सही होगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। अब फिर देखो क्या है, कुछ शेर जोकर हैं, क्या शेर और जोकर का सर्कल आपस में जुड़ा है? शेर और जोकर, शेर ये रहा, जोकर ये है, ज़ाहिर सी बात है अंदर है तो जुड़ा होगा, चाहे जब जुड़ा है तो कुछ का रिलेशन क्या हो जाएगा? सही हो गया। एकदम आसान से लेके जाइए, दस तरह का सोच जो है अपना एकदम सिंपल वे से सोचेंगे। ये टॉपिक इतना आसान है कि कक्षा पाँच का बच्चा भी इसको लगा लेगा। और जहाँ पे आपने इसमें अपने दिमाग के कीड़े को जगाया, वो कीड़ा आपको उलझा के रख देगा। जो चीजें बहुत आसान से कहते हैं ना, जहाँ सुई का काम है वहाँ तलवार नहीं चलाना चाहिए, तो यहाँ पे काम सुई का होता है। मतलब इतने आसानी से इसको आप लगा सकते हो, अब वहाँ तलवार भाजना शुरू कर दोगे तो काम खत्म हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं इसी में।
सभी आम अमरूद हैं और सभी अमरूद सेब हैं। सभी आम सेब हैं, कुछ सेब आम हैं, कुछ सेब अमरूद हैं, सभी अमरूद आम हैं। फटाफट इसको नोट करिए। नोट हो गया, लगा लीजिए। इसका सर्कल मैं बना रहा हूं, मैच कराइए इसको। सभी आम अमरूद हैं, जो आम है कहां गया? अमरूद के अंदर। सभी आम क्या है? अमरूद हैं। दिख नहीं रहा होगा, चलो एक मिनट थोड़ा सा इसका हम चेंज करते हैं, कलर चेंज कर देते हैं, व्हाइट कर देते हैं। ओके, फिर से एक बार देख लीजिए। सभी आम अमरूद हैं और उसी तरह सभी अमरूद क्या हैं? सेब हैं। सर्कल आपका तैयार हो गया। सर्कल चूंकि बेसी अभी चल रहा है तो बहुत कठिन नहीं है। अब उसी पे चेक करते हैं हम लोग। सभी आम सेब हैं, क्या आम सेब के अंदर है? क्योंकि सभी आया है, सभी जिसके साथ आएगा दूसरे वाले यानी बगल वाले के पूरी तरह अंदर होना चाहिए। सभी आम सेब है, क्या आम का सर्कल सेब के अंदर है? एकदम से है, सही हो गया, कोई डाउट? चलो, कुछ सेब आम है, क्या अब कुछ का रिलेशन, कुछ का मतलब क्या होता है? जुड़ा होना चाहिए। क्या होना चाहिए? जुड़ा होना चाहिए। क्या सेब और आम का सर्कल जुड़ा है? यस, जुड़ा है, सही है। कुछ फिर से आया, सेब और अमरूद आपस में जुड़े हैं? यस, जुड़े हैं। क्या होगा? सही होगा। आया सभी, सभी क्या है? अमरूद आम के अंदर होना चाहिए। सभी अमरूद आम है, यानी अमरूद का सर्कल आम के अंदर होना चाहिए। क्या अमरूद का सर्कल आम के अंदर है? नहीं है।
कौन सा कठिन टॉपिक है? जरा सा कठिन लगा? नहीं लगा, बस। अब थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे चेंज करेंगे। अभी तक हमने क्या पढ़ा? पहला था कथन में सभी था, निष्कर्ष भी सभी। फिर कथन में सभी था और निष्कर्ष में सभी के साथ कुछ आया। अब कथन में हम कुछ लेके आएँगे, सभी के साथ कुछ ले आएँगे और उसी तरह निष्कर्ष को हम रखेंगे। वन वन स्टेप चलिए, बहुत आसान से हो जाएगा ये। सभी कार महल हैं, कुछ महल मकान है, सभी कार मकान है, कुछ मकान कार है, कुछ मकान महल है। और नंबर चार, कुछ कार मकान है। देख लीजिए, लिख लिया होगा आपने, चलिए बेहतर है। और अगर लिख लिया है तो फिर देखते हैं। कुछ कार महल है, इनका हम लोग सर्कल एक बना लेते हैं। कुछ कार, सॉरी सभी कार महल हैं, तो कार बना, कार कहाँ गया? महल के अंदर। लो भाई बन गया। उसके बाद क्या बोला है? कुछ महल मकान है, यानी महल का कुछ हिस्सा क्या होगा? मकान होना चाहिए। अब महल को मकान से जोड़ा है तो महल को ही मकान से जोड़ेगा, ऐसा नहीं उठा के जो अंदर कार बैठा उससे जोड़ दो, जिससे बोला जाए उसी से जोड़िए। अगर कोई रास्ता ना मिले कि भाई दूसरे को बिना क्रॉस किए वहाँ ना पहुँच पाए, तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है, तब तो जोड़ना ही पड़ेगा। लेकिन कोशिश यही करिए जिससे जुड़ा है सिर्फ वही जुड़े, कोई और ना बीच में आए। तो यहाँ मकान और महल, जुड़ गया। क्लियर हुआ? अब देखो एकदम से, इतना आसान क्या है? सभी कार मकान है। क्या कार का सर्कल मकान के अंदर है? नहीं है। खत्म कहानी यहीं पे। कुछ मकान कार है, कुछ मकान क्या है, क्या? अब कुछ का मतलब क्या होता है? जुड़ा होना चाहिए। अब क्या मकान और कार जुड़े हैं? कहाँ जुड़े हैं? एकदम अलग अलग हैं। तो ये क्या हो जाएगा अभी? गलत। कुछ मकान महल है, मकान और महल जुड़े हैं? यस, जुड़े हैं। और कुछ कार मकान है, कार और मकान भी जुड़े नहीं है। ये भी क्या हो गया? रॉन्ग। कोई दिक्कत? एकदम देखो, कहीं पे कोई आसान नहीं है, आसान ही है ना। चलिए नेक्स्ट चलते हैं हम लोग। सभी लड़के लड़कियाँ हैं। देखो अगर मैं किसी को कुछ लिख दे रहा हूँ तो अपने पर मत लेना, यहाँ बस थोड़ा सा मस्ती मजाक करते हुए पढ़िए, ठीक है। और जो लिखूँगा वो हमारे घर पर भी, अगर तुम पर लागू हो सकता तो हम पर भी वो लागू हो जाएगा भाई। और सभी लड़कियाँ, हम्म, क्या होंगी लड़कियाँ? चलो, हमको तो अपने घर में जैसे बचपन में थे, जैसे कि हमारे यहाँ लड़कियाँ मतलब बहनें ही होती हैं। अब जब बहनें होती हैं तो बचपन में हर भाई को अपनी बहन क्या चुड़ैले लगती है, और जो लड़का होता है हर भाई अपने बहन को राक्षस और शैतानी लगता है, तो उसी को चलते हैं। ओ, सॉरी, एक मिनट का रुकिएगा, पॉज कर दो, वहीं से जुड़ जाएगा अगला। हाँ।